दीप हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है लेकिन अगर global मार्केट्स की बात करें बड़ा एक्शन यहाँ पर भी हुआ है।
एब्सोल्युटली
क्या ऐलान हुए हैं? मार्केट्स ने कैसे रिएक्ट किया है?
I wish कि बजट के दिन मैं आपके जो हमारे सब की शुरुआत है एक्साइटमेंट है एनर्जी है सबकी उसमें और एनर्जी लाता ये कहकर कि यूएस फेड की तरफ से आपको अच्छे संकेत आ रहे हैं बट अनफॉर्चुनेटली कोई भी एक अच्छा संकेत यूएस फेड की तरफ से नहीं आया है। एक तरह से कह सकते हैं बाजार इसका अनुमान लगा रहा था बट फिर भी फेड ने जो मार्च में रेट कट की उम्मीद बाजार जता रहा था उस पर पानी फेर दिया है पूरी तरह से। तो रेट कट नहीं होने वाला है मार्च में, ये क्लियर कमेंट्री आ गई है आपके लिए पावल साहब की तरफ से। उन्होंने कहा है कि अभी हमारा कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम मार्च में रेट कट करें, हमारी रेट कट की नीति डेटा पर निर्भर करेगी। हम चाहते हैं कि लंबे समय तक अच्छा डेटा आए तब हम रेट कट की बात करेंगे। दो परसेंट इन्फ्लेशन लाना है, उस पर हमारा पूरा फोकस है। तो फिलहाल मार्च में तो रेट कट नहीं होगा, आगे देखते हैं कि डेटा पर निर्भर करता है कि होने वाला है कि नहीं। इसका इंपैक्ट हमने ऑफकोर्स देखा 10 साल की Bond Yield, हालांकि सरप्राइजिंगली 10 साल की Bond Yield गिरी है क्योंकि उन्होंने रेट कट कहा है कि होने वाला है बट मार्च में नहीं होगा ऐसा उन्होंने कहा है। बाजार की भी उम्मीदें अभी भी मार्च में लगी हुई हैं, 36% जानकार चाह रहे हैं कि मार्च में रेट कट हो जाए। I don't know अगर वो होगा या नहीं, बट सौ परसेंट जानकार मान रहे हैं कि मई तक तो रेट कट आपके शुरू हो ही जाएंगे। तो देखते हैं वहां पर नजर आएंगे। कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं वो कह रहे हैं कि शायद जून में पहला रेट कट हो, अब देखना है, बट मार्च में पहला रेट कट नहीं होना है, ये ऑलमोस्ट अब सर्टेन हो ही चुका है यूएस फेड की तरफ से। बाजार को भी इस खबर का झटका जरूर लगा है। आ, हमने देखा करीब सवा तीन सौ अंक फिसल कर डाउ निचले स्तर पर बंद हुआ। इससे पहले चार दिन लगातार रिकॉर्ड्स बन रहे थे। S&P 500 पर आपने देखा है करीब चार महीने का सबसे खराब दिन था। Nasdaq पर तो ऑफकोर्स बड़ी गिरावट थी, ऑलरेडी आने वाली थी बड़ी गिरावट नतीजों के दम पर। उसके अलावा भी हमने देखा सवा दो परसेंट का कट है, करीब तीन महीने का सबसे खराब दिन। Alphabet आपका साढ़े सात परसेंट टूटा है नतीजों के इंपैक्ट पर। Microsoft, Tesla भी ढाई ढाई परसेंट नीचे ही थे। तो फेड का इंपैक्ट है, अर्निंग्स का इंपैक्ट है, दोनों तरफ से हमने देखा है बाजार का मूड तो खराब हुआ ही है। स्मॉल कैप्स की भी भारी बिकवाली हुई थी, करीब ढाई परसेंट आपका कल Russell 2000 टूटा है। तो अक्रॉस द बोर्ड प्रेशर है अमेरिका में फेड की पॉलिसी का। आज Amazon, Apple और Meta के नतीजे आएंगे, उस पर भी रखनी है नजर। Dollar Index ने रिएक्ट किया है, करीब एक सौ तीन तीस पर Dollar Index आ गया, थोड़ा ऊपर गया है। एक अच्छी बात जरूर है, कच्चा तेल कल दो परसेंट नीचे आया है। अमेरिका में भंडार बढ़े हैं, उनका उत्पादन भी बढ़ रहा है, तो थोड़ा कच्चे तेल में एक्शन है, गोल्ड में ज्यादा एक्शन नहीं देखा है। बट एसेंशियली फेड की तरफ से अनफॉर्चुनेटली आज सुबह तो कुछ अच्छे संकेत नहीं आए हैं।
हम्म।